चाचा जी को anita ji पटा ली हैं, चाचा जी को जो है पैसे दी हैं anita ji, तभी तो चाचा जी उनके फेवर में बोल रहे हैं। तो गाइस स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आप लोगों ने वीडियो तो देखा होगा हमारी फसंतिया का, और फसंतिया के सब्सक्राइबर्स के कमेंट भी आप लोगों ने पढ़ लिए होंगे, कितने गंदे गंदे कमेंट करते हैं। पे चाचा जी ने वो सब चीजें बताई जो कि आज तक किसी को पता ही नहीं थी। और देखो anita ji ने ये चीज सही भी की, क्योंकि जिस टाइम पे वो सब चीजें हुई थी ना कुएं में डालने वाली, तो anita ji ने पहले ही ये बात बोली थी कि हम जब गांव जाएंगे ना, गांव जाके सबसे पूछवाएंगे आप लोगों को कि हम कैसे हैं कैसे नहीं है। और उस टाइम पे बहुत सारे लोग वहां पर थे जिन्होंने हमें छुड़वाया था, तो हम इस चीज का प्रूफ आप लोगों को देंगे। anita ji ने ये चीज बोली थी। उसके बाद anita ji गांव में आई। अब गांव में आने के बाद उनका क्या फर्ज बनता था कि जिन लोगों ने भी हमें छुड़ाया था उस टाइम पे, जो मौके पे मौजूद थे, उन लोगों के मैं बयान लूं और अपनी ऑडियंस को बताऊं कि मैं झूठ नहीं बोल रही। anita ji ने जो है चाचा जी से बात की थी और वो सब चीजें पूछी जो उस टाइम पे हुई थी, और चाचा जी ने वही सब बताया। अब भाई anita ji और चाचा जी के वार्तालाप को लोग जो है गलत समझ रहे हैं, मतलब गलत नाम दे रहे हैं। ये चीज मैं यहाँ पे कहना चाहूंगी, चाहे मैं basanti हो चाहे anita ji हो, देखिए किसी के भी कैरेक्टर के ऊपर उंगली नहीं उठानी चाहिए। जैसा कि दादाजी के ना साथ भी नाम जोड़ देते हैं, तो मैं इस चीज के पक्ष में भी बिल्कुल नहीं हूँ। और अगर anita ji के लिए इतनी गंदी बातें बोली जा रही है तो मैं इस चीज के पक्ष में भी नहीं हूँ। अच्छा, basanti के लिए तो इस तरीके की बातें इसलिए की जा रही है क्योंकि उन्होंने केस ही इतना गंदा लगाया है। अब जो खुद औरत जो है अपनी इज्जत लुटवाने को तैयार बैठी है, जो गंदे गंदे आरोप लगा रही है, तो भाई उसको तो लोग यही बोलेंगे क्योंकि उसने खुद की इज्जत जो है अपने मुंह से उड़ाई है। कोई दूसरा इंसान नहीं आया उसके ऊपर ब्लेम लगाने, उसने खुद जाके वो है वो बहुत गंदी एफआईआर वहां पर लिखवाई है, इसलिए लोगों को मौका मिल गया इस तरीके की बातें करने का। लेकिन anita ji ने तो ऐसा कुछ नहीं किया, उन्होंने वो सब चीजें बताई लोगों को जो ऑडियंस जानना चाहती थी। और देखिए ससुर और चाचा ससुर में कोई इतना फर्क नहीं होता। अब इनके जो ससुर हैं वो तो भाई मुंह पे पूरी फेविक्विक लगा के बैठे हैं, उनको तो ऐसा लग रहा है कि जैसे ना उनके मुंह पे फेविक्विक लगा दी है और उनका मुंह हो गया बिल्कुल बंद, उनसे चाहे कितना मर्जी बोल लो। अच्छा, इतनी सारी रिएक्शन वीडियो बन रही हैं, मैं तो कई बार ये सोचती हूँ कि भाई दादाजी क्या वीडियो वगैरह नहीं देखते कि लोग क्या बोल रहे हैं क्या नहीं बोल रहे, क्या थोड़ी बहुत अकल बुद्धि आ जाए। तो मुझे ऐसा लग रहा है दादाजी को कोई वीडियो दिखाई नहीं जाती। पहली बात तो शायद उनके पास वो फोन ही बहुत छोटा सा है। दूसरी बात कि भाई चतुर चालाक इंसानों के साथ वो रहते हैं, तो वो ऐसी चीजें क्यों दिखाएंगे दादाजी को। वो तो भाई अपनी साइड करने में लगे हैं, हर चीज का पता है लोगों को कि हमेशा जो है दादाजी उन्हीं की साइड बोलते हैं। तो अगर वो रिएक्शन वीडियो वगैरह अगर दादाजी को दिखा देंगे तो कहीं ना कहीं भाई दादाजी का दिमाग जो है पलट जाएगा, क्योंकि रिएक्शन वीडियो वाले बोलते हैं बिल्कुल सच बात जो कि सच में जाके लोगों के दिमाग पे लगती है, जैसा कि basanti के भी दिल और दिमाग पे लगती है। चाहे यहाँ से कितना भी बोल दें दादाजी को कि भाई आपको शर्म नहीं आती, आपने अपने बेटे के साथ ये सब क्या किया है, आप तो अपने पैदा किए हुए बेटे के भी नहीं हो, आप ये हो दादाजी आप हमें ये बताइए, ये बताइए, हम चाहे कुछ भी पूछ ले, क्योंकि हमारी बात तो उन तक पहुंच ही नहीं रही, क्योंकि वो जो घर के उनके बंदे हैं, जो मेंबर्स हैं घर के, वो तो उनको वीडियो दिखाते ही नहीं है कि दुनिया क्या वीडियो बना रही है और उनको क्या बोल रही है। किसी ने बहुत सही कमेंट इनको किया था और कहीं ना कहीं ये बात मेरे दिमाग में नहीं आई, लेकिन लोग भाई बहुत आगे की सोचते हैं। लोगों ने किसी ने कमेंट किया कि चीर हरण का जो केस किया है ना, अभी तो देखो क्या क्या सवाल पूछे जाएंगे, देती रहे ना फिर जवाब। अभी सास बहू खुश हो रहे हैं कि देखो हमने उन्हें रुला दिया है। कोर्ट में जब पूछा जाएगा ना इससे कि lala ji और उनके बच्चों ने तेरा क्या क्या छुआ, दुष्कर्म किस तरह से किया, कितनी देर किया, तब पता चलेगा। अभी तो भर भर के नोट जाएंगे वकीलों की फीस में। बहुत ही भद्दे सवाल पूछे जाते हैं दुष्कर्म पीड़ित लेडीज से। बात बिल्कुल सही की, इन्होंने जाके एफआईआर तो लिखवा दी, अब ये केस जा चुका है भाई कोर्ट में। अब जब कोर्ट में जाएगा तो वहां पे जब लोग इनसे पूछेंगे, सवाल जवाब करेंगे, और आप लोगों ने इस तरीके की चीजें मूवीज में देखी होंगी ना, तो ये बात बिल्कुल सच है। जो पीड़ित होती है ना महिला, उसके साथ देखिए होता तो मतलब गलत होता ही है, लेकिन आगे से जो वकील होते हैं ना वो भी उसको नोच नोच के खा जाते हैं। और यहाँ तो देखिए इनके साथ कुछ हुआ भी नहीं है, तो मैं कई बार ये सोचती हूँ कि ये क्या बोलेंगे, क्या जवाब देंगी वकील को आगे जाके कि हमारे साथ क्या क्या हुआ था, कैसे हुआ, कब हुआ, कितनी देर हुआ, मतलब बहुत गंदे और बहुत घिनौने सवाल पूछे जाते हैं। तो मेरा पर्सनल इनसे ये कहना है कि भाई जाके अपना केस वापस ले लो, क्यों अपनी इज्जत की धज्जियां उड़वा रहे हो। अभी तो ये चीजें इनको सही लग रही हैं कि कुछ नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, लेकिन आने वाले टाइम में ना मैं कह रही हूँ अगर ये बात अब सोशल मीडिया पे आ गई है तो आने वाले 10-20 साल तक भी, जन्म जन्म तक भी ना कोई नहीं भूलेगा कि भाई इस औरत ने क्या ब्लेम लगाया था। और आने वाले टाइम में इनके बच्चों का फ्यूचर भी आप देख रहे हैं, इनकी लड़की है, बेटा है, भाई उनके ऊपर भी लोग सवाल करेंगे कि तुम्हारी माँ ने तो ऐसा ऐसा किया था, कौन तुम्हें रखेगा अपनी नौकरी पे, हमें डर लगता है। तो बहुत सारी चीजें, बहुत सारी सिचुएशन ऐसी पैदा हो जाती हैं। बड़ी गलती तो भाई फसंतिया के घर वालों की है जिन्होंने इतना गंदा इसको आइडिया दिया, और कहीं ना कहीं basanti अंदर से जो है इस टाइम पछता भी रही होंगी कि यार मैंने ये सब क्या कर दिया, मुझे ये गंदी चीजें नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि उसके बाद तो लोग मुझे पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं। इस चीज को मैं यहाँ ऐसे रिलेट कर सकती हूँ जैसे कि आज इनको एक शादी का जो है बुकिंग मिली, इन्होंने अपना एक टाइटल डाला था कि खूब बुकिंग है, घर का काम जल्दी जल्दी से हमें निपटाना है, नई रेसिपी सीखनी है। तो वहां पे किसी ने इनको कमेंट किया था कि अरे तुम जो है कहाँ जा रही हो भाई, कल को जो है तुम ये शादी की बुकिंग जो ली है इसको तुम cancel कर दो, कल को ऐसा ना हो कि भाई किसी के ऊपर तुम झूठा आरोप लगा दो, जैसे अपने जेठ और अपने बच्चों के ऊपर लगाया था चीर हरण का। यहीं से आप देख सकते हो कि भाई इनके कैरियर के ऊपर कितना ज्यादा इफेक्ट हुआ है इन सब चीजों का, जो इन्होंने गंदी एफआईआर लिखवाई है। क्योंकि लोगों को तो मौका मिल गया, लोग तो बोलेंगे, जैसा आप सोशल मीडिया पे दिखाओगे उसके बाद आपको वैसे ही कमेंट्स आएंगे और वैसे ही रिएक्शन आएंगे। अभी बहुत टाइम बचा है, ऐसा कुछ नहीं है इतना बिगड़ा है, अपना केस जो है ये पहले जाके वापस ले सकती हैं। लेकिन भाई पता नहीं इनको कौन समझा रहा है, कौन ऐसी स्क्रिप्ट दे रहा है कि तुम्हारा केस बड़ा है, तुम डटी रहो, इसी बहाने तुम्हें घर में से हिस्सा भी मिल जाएगा।
बना बनाया तुम्हें घर मिल जाएगा, जो lala ji ने खूब पैसा अपना मेहनत के कमाई लगा लगा दी, उसमें से तुम घर भी ले लेना और अपने केस पे तुम डटी रहो। लेकिन ये आगे के बारे में जरा से भी नहीं सोच रही है कि आगे जाके इनके कैरियर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। anita ji का वीडियो देखा था तो उनकी तबीयत जो है दो दिन से खराब चल रही है, जहाँ पे वो बोल रही थी कि टेंशन से जो है ना तबीयत खराब हो गई है। पूरी वीडियो जो है अंजलि ने बनाई थी। तो देखिए टेंशन तो उनको है, ऐसा नहीं है कि टेंशन नहीं है, इतना टाइम हो गया भाई उन्होंने जो है इज्जत कमाई है और सिर्फ इंडिया से नहीं बाहर देशों से भी लोग उनको देखते हैं, क्योंकि जब उनका कमेंट सेक्शन पढ़ते हैं ना तो लोग देख बोलते हैं कि हम अमेरिका से देख रहे हैं, हम यहाँ से देख रहे हैं। तो सोचिए ये इज्जत ही तो कमाई एक तरीके से, अदरवाइज तो बहुत सारे ब्लॉगर हैं यहाँ पर और देहात के तो बहुत ही ज्यादा ब्लॉगर हैं, तो उन्हें बताइए कौन बाहर से देखता है। सिर्फ और सिर्फ इनके पति के स्वभाव के कारण कह लीजिए या फिर इनकी मेहनत के कारण कह लीजिए, जो भी आज यूट्यूब पे इज्जत कमाई है ना वो फसंतिया ने पूरी की पूरी मिट्टी में मिला दी। एक बार भी नहीं सोचा कि भाई जिसने मुझे रोटी खाना सिखाया, जिसने मुझे काम सिखाया, आज मैं उसके साथ क्या करने जा रही हूँ। और सच में आज वो पूरी की पूरी फैमिली जो है ना बहुत बड़ी प्रॉब्लम में आ चुकी है। अगर दादाजी अगर समझदार होते ना तो इनके घर में ये लड़ाई होती ना, क्योंकि भाई वो ही समझदार नहीं है। कहते हैं ना कि घर का बड़ा इंसान ही अगर ऐसा हो कि नैया जो है डूबेगी डूबेगी, और सच में इनके घर की नैया जो है ना इस टाइम पे डूब डूब चुकी है। दादाजी और फसंतिया खुश तो बहुत हो रहे होंगे कि भाई हाँ अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे, क्या मजेदार केस करा है। जैसा कि anita ji ने अपनी वीडियो में बताया भी था कि वो जो है इस तरीके का केस करके बहुत ज्यादा खुश हो रहे हैं। आप लोगों की क्या राय है इस वीडियो पे मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आप लोगों को क्या लगता है कि basanti जो है अपना केस वापस लेगी या फिर इस केस को जो है ऐसे ही चलने देगी और वो कहीं ना कहीं anita ji को परेशान करती रहेगी? जैसा भी आप लोगों की राय हो कमेंट के जरिए जरूर लिखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।